इसका मतलब है कि आपके हाथ में चाहे एक चीज है या दो है छोटी है चाहे कम है लेकिन आपको उस चीज से सैटिस्फाय रहना चाहिए अब यहां पर बर्ड आपके हैं अगर आप उसको देखें कि पेड़ पर दो चिडिया है ठीक है और आप उसको पकड़ने के लिए पहल दिखाने और आपके लिए जादा लेने के लिए आप क्या पता थोड़ा भी खो बैठें इसलिए इसका एक एक एक्जामपल है यू में आट लाइक और जॉब कि शायद आपको अपनी जॉब पसंद नहीं है बट डॉन्ट कि अच्छी जॉब धूनने की चक्र में अपनी च्छानी चोव ने छोड़ दे बर्ड इन दे हैंडी डिस वर्थ टू इन दभ वुश की एक हाथ में चो चेडिया है या फिर ऐसा नो कि आप अपना ज्णा की चक्र में अपना नसे जादा की चक्र में जो थोड़ा साब भी है उसको खो देश लिए तो बड इन दे हैंड इस वर्थ नौ थू इन दबूशुश। सेकिन है बुल इंचाइना शॉपूल इंचाइना शॉपका मतलब है समटैंग जो बहुत horn रॉबैiran यह जिसकी तबाही होगी है, ठीक है। अबाही जैसा कहा रॉौ। इंचाइना जैसे आपको पिक्चर में दिख रहा है कि एक बुल है एक चाइना के समान वाली शॉप में और सब किसे तहस्नास हुआ पड़ा है तो इसलिए यह अनौर्गनाइजड है तो राम is like a bull in China shop when it comes to dealing with her wife's feeling and emotions की उसको समझ में नहीं आता कि वो इस चीज़ को कैसे हैंडल करें जैसे कि अगर आप एक बुल को एक ऐसे समान की जगा या दुकान में छोड़ दें जहां पर काज का ही समान है या पर मिट्टी का समान है तो उसको थोड़े पता है कि वो समान तूट जाएगा उसकी आवाँ भागने से तो इसी तरह से जो मैं पता नहीं होता कि चीज़ों को कैसे डील करते हैं तो सिच्वेशन क्या होती है बुल इन चाइना शॉप नेक्स्ट जो हमारा एडियम है एक चीप ऑन यूर शोल्डर अचीप ऑन यूर शोल्डर का मतलब ह कि आपके कंदे पर कोई चीज पड़ी हुई है और बहुत केरफूल रहते हैं वरीड है परिशान है कि वह चीज कहीं गिरना जाए लेकिन उसको कोई छोटी से चीज है चाहे वह पड़ी हुए या गिर जाए उसको कोई फरक नहीं पड़ा कर लेकिन आपको टेंशन लेनी ह तो अगर आपको टेंशन नहीं लेनी है तो फिर क्या अगर सकते हैं तो ही इस पिकिंग फाइट विद एवरीवन ही सीम्स टो एव चीप उन इस शोल्डर जैसे कि कोई परसन या स्ट्रेस्ट है परिशान किसी चीज को लेके लेकिन शायद वह चीज इतनी मैटर नहीं करती वाट वह अपना गुस्सा दूसरों के उपर दिखाता रहते हैं तो हो सकते हैं कि हैसे चीप उन इस शोल्डर उसको कुछ ऐसी परिशानी है हीडन जो किसे से शियर नहीं कर सकता है सेकिंड है डैम स्क्विब डैम का मतलब जो गिला या फिर सीलन जिसमें पर जाती है और स् स्क्विब का जब आप किसी गिले बटाके को चलाती है तो उसमें फायर वर्क या कुछ पी चिंगाली उठती है नहीं न ऐसी है कि हम जब किसे से होप करते हैं कि चीज बहुत अच्छी होने वाली है लेकिन वह वैसे नहीं होती आपने एक्सपेक्ट तो किया था कि बड़ कि नहीं आये तो जो पार्टी का मज़़ा था वो खराब हो गया जितनी आपके एक्साइटमेंट थी वह सब पानी हो गई इस जासरे की जगह पर यूज कर सकते हैं कि आप चारिटी करने की कोशिश करते हैं लेकिन आपको लगता है कि जितना आपने पैसा दान में दिया है वह छोटी सी बूंद है बस क्यूंकि दान लेने वाले लोग जादे हैं और देने वाले कम नेक्स जो है वह लेपर कांट चेंज इस पॉट्स अब यहां पर एक लेपर है अब उसको बोलें कि भाई अपनी स्किन को चेंज कर लो तो वह करेगा शायद वह पेंट करके या पिर अपनी खाल उतार सकते हैं लेकिन जो उसकी ट्रेट्स हैं जो उसकार करने की आदत है न ठीक है don't trust him again with money कि अगर आप किसी दूसरे इंसान पर पैसों के लिए ट्रस्ट करें कि वह इंसान ट्रस्ट वर्दी नहीं है शायद उसने आपको पहले धोका दिया है आपको पता है कि वह कैसा है आपको उसकी अगर आपको दिख रहे हैं कि जो बूसे का एक स्केर को टाइब का इक चीज है आपको लगते ही चीज इस टेबल होती है नहीं, अगर कोई इंसान a man of straw है ठीक है, तो क्या वो stable होगा straw से ले लो, straw कितना पतला सा होता है अब उसको फूख मारोगे वो उठ जाएगा, अगर एक इंसान straw से बना है, तो इसका मतलब है कि वो बहुत जादा weak है ठीक है, weak persons के लिए यहां a man of straw use करते है he is a man of straw don't ask him to lift this heavy box कि कहीं, उसको मत बोलो क्योंकि वो बहुत weak है, इसलिए उसको इतना भारी समान उठाने के लिए, मत बोलो ठीक है, तो man of straw से याद लखना है कि जो straw है, वो बहुत पतला होता है, और weak इक इनसान के लिए, man of straw use करते है next है, a mayor's nest mayor किसको बोलते है, घोडी को अब आपको पता होगा कि घोडी जो है, वो nest में या फिर घोसले में तो रहती नहीं है ठीक है, तो mayor's nest का क्या मतलब है कुछ imaginary, कि जो reality में possible हो ही नहीं सकता ठीक है, तो his dreams of earning profit in this business is just mayor's nest, कि उसको वो एक ऐसा business करें जिसमें profit हो नहीं सकता, लेकिन वो चाहता है कि या उसको सपने आते हैं कि वो profit earn कर लेगा तो वो सिरफ imaginary है, जो कभी real में possible नहीं है तो a mayor's nest, कभी घोडी घोसले में नहीं रहेगी और कभी उसको profit नहीं मिलेगा तो वो सिरफ एक imaginary आपकी दिमाग की बनाई हुई खिचडी है, जितने मर्जी पकालो नेक्स्ट है a piece of cake, अब जब काप cake खाने लगते हैं, तो उसमें जादा efforts लगते हैं, बिल्कुल नहीं, exactly तो a piece of cake का मतलब है कोई ऐसा काम, जिसको करने में आपको कोई दिक्कत ना आती हो, जिसमें आप करने में बहुत अच्छे हैं कुछ लोग योगा करने में अच्छे होता है, कुछ पढ़ाने में अच्छे होता है, कुछ poetry लिखने में, कुछ fiction ये stories लिखने में, तो वो उनके लिए a piece of cake होता है, जो बहुत easy काम होता है ठीक है, तो when I was asked to write a short poem by a new teacher, ये new teacher नहीं आपको बोला है, एक poem लिख दो, मुझे poem लिखनी आती है, तो it was a piece of cake to me, तो ये मेरे लिए बहुत ही असान काम था, मेरे लिए मुश्की नहीं था a slap on the wrist, आपने कलाई पे थपर मारा, ठीक है, आपने हाथ पे नहीं मारा, आपने मुँपे नहीं मारा, कलाई पे मारा, अब कब मारते हैं, सपोज आपका छोटा सा बेटा है, आप कुछ खाना बकारे हैं, और वो कुछ उठाने की कोशिश करते हैं, आप उसको मुँपे चा जो बहुत स्लाइट हो, जाधा कड़ी पनिश्मेंट ना हो, ठीक है, या फिर आप किसी को कोई काम करने से रोकते हैं, लेकिन थोड़े प्यार से, ठीक है, अब उसको लगता है कि जो कुकी जार है, वो मेरा है, उसको किसी को नहीं देना, तो जैसे मैंने कुकी जार की उसने एक तरीका बताया मुझे रोकने का, कि ये चीज मेरी है, इसको टच मत करो, ओके, नेक्स जो है, स्टॉकिंग होर्स, आपने कभी घोड़े को देखे, जो वो बहुत ध्यान से किसी चीज को देखते है, इट मींस उसके दिमाग में कुछ चल रहा है, ठीक है, तो स्ट इसके इंटेंशन हमें पता नहों कि उसके इंटेंशन क्या है, ठीक है, सामने से तो बहुत काम दिखाई दे रहा है, या फिर बहुत जादा शान्त है, लेकिन क्या पता कि उसको मौका मिलते ही, वो आपे वार कर दे, कि जो दो पार्टीज हैं, उनके बीज की बातचित हो रही है, वो सिरफ एक स्टॉकिंग होर्स है, हमें अंदर का इंटेंशन नहीं पता कि पार्टीज जो है, वो क्या आपका, मतलब बातचित करी है, उनका मौटिव क्या है, मीटिंग करने का, ठीक है, तो हमें उनके इंटेंशन नहीं पता, तो वो एक स्टॉकिंग होर्स है, जो जीज जिसके इंटेंशन क्लियर नहीं है, नेक्स्ट है, टेस्ट ओफ यूर ओन मेडिसिम, अब टॉम जैरी की पिक्चर देख लो, आप कि जो टॉम है, वो जैरी के बिल में पटाका लगा रहा है, और जैरी करें कि टॉम तो एक मेडिसिन दे रहा है, जैरी को लेकिन जैरी उसकी मेडिसिन ये उसको वापिस दे रहा है, ठीक है, उसको सवाच खाना है, उसने खुद की दवाई का, कि जो हो कर रहा है, उसका क्या मतलब होता है, ठीक है, तो दूसरों को ये बताना कि आप कैसा फील क करते हो या कैसा आपको लगता है जब आप उनके इंसर्ट करते हो बुरा बोलते हो उसको बोलते हैं टेस्ट ओफ और और मैडिसिन कि सो आइम टाइड ओफिम ऑल्वेस फाइंडिंग फॉल्ट्स विद मी कि वह मेशा मुझमें दोश दूनता है कि मैं चाती हूं कि उसको अपनी गलतियों के बारे पता चले उसको रिलाइज हो कि मुझे कैसा फिल होता है ठीक है नेक्स्ट है वुल्फ इन शीप क्लोधिंग कि एक वुल्फ है उसने शीप के कपड़े पह लिए अब ऐसा तो नहीं है कि शीप के कपड़े पहने शीप होती ही महसूम सी और वुल्फ होती है चलाक तो दोनों की तो जो परस्णालिटी से वही बहुत डिफ्रेंट है अगर आप वुल्फ को शीप की कपड़े पर नाद होगे तो उसका माइन थोड़े चेंज कर सब्सक्राइब वह शातिर ही रहेगा वह शिकारी ही रहेगा और शीप वह इनोसेंट रहेगी ठीक है तो इसका मतलब है कि आप जो परसन दिखने में आपको बोला-बाला इनोसेंट सा हमें अच्छे नहीं है ठीक है वह आपको झीतिंग कर सकता है आपके साथ धोका कर सकता है तो वॉल्फ इन शीफ स्क्लोधिंग होता है तो इस परसन सिस्टेम अप व्ल्फ इन शीप विश्वास की एक बोहुत परसनल सिस्टेम पर बहुत ट्रस्ट किया लेकिन उसने कि आक लेकिन उसने काम तो शूल्ट फला किया ना इसलिए हम क्या बोलेंगे शीफ इन वुल्फ इन शीप्स क्लोथ मतलब जिस इनसान के बाहर से जो इनसान जैसे दिखता है वैसा अंदर से ना हो अब आग में पानी डाल लेंगे तो बुझेगी ना लेकिन अगर आग में पैट्रोल डीजल ठीक है फ्यूल डाल देंगे तो आग बढ़ती है इसका मतलब है कि किसी चीज़ को बढ़ावा देना कि पहले सी कोई चीज़ गलत हो रही है अब उसको और गलत कर दो वह भी गार जैसे कि अड़े टाइम सेंड बोथ दा फ्रेंड्स अनौट टॉकिंग टू अनौट टॉकिंग टॉकिंग टॉम्स कि दो दोस्त हैं आपस में जगड़ा हुआ और बातचीत नहीं कर रहे हैं तो प्लीज टू नौट एड़ फ्यूल तो दो फ्लेम्स कि उनमें चाहिए जो अगर आप ऐसा करते हो तो यू और एड़िंग फ्यूल टू फायर नेक्स्ट है अगेंस्ट टॉक अगेंस्ट टॉक है कि घड़ी तो अपने टाइम पे चलती है लेकिन आप घड़ी से अगेंस चल रहे हो उससे आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो तो इसका मतलब है कि आ आपके पास टाइम की कमी है लेकिन आपको काम भोग साथा कुरा करने ठीक है तो आप टाइम से रेस लगा रहे हो तो टीम वोगिंग अगेंस्ट फीनिश दा प्रोजेक्ट ओन टाइं पुरी टीम थी वो बहुत हार्ड़ वर करी थी तीजी से काम करी थी चाहिए उनके पा all bark and no bite अब ये कुत्ता बंदा हुआ है ठीक है अब ये Rabbit बार्किंग्र कर रहे हैं बट क्या या पुग कार सकता है नहीं ना तो इसका मतलब है कि जो इसके सामने से तो यह डेंजरेस लगेगा लेकिन ये करं कुछ ने सकता ठीक तो डेंजरस तो है लेकिन उपर उपर से अब कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता कि वो दिखने में तो गैंग्स्टर जैसा है रफ एंट अफ है लेकिन वो सिर्फ बोलता है उसको करने की कोई हिम्मत नहीं है क्योंकि कुछ भी करने के लिए आपको हिम्मत चाहिए और अगर आप किसी चीज से बंधे हुए तो आप बिल्कुल नहीं करवा होगे सिमिलरली अगरा कोई इंसान जो है वो सिर्फ बोलता रहता है कुछ करके नहीं दिखाता तो हीज और बाग नो बाइट नेक्स्ट है और इन दे सेम बोट और इन दे सेम बोट का मत्रब है सब एक ही कश्टी में सवार है सब एक जिसे सिचुएशन को फिल कर रहे है सबको पता है कि मारे पास क्या है क्या नहीं सब प्रिशान है ठीक है कुछ भी हो सबको पता है कि सरकम्स्टैंस किस टाइप के हैं तो वैन इट केम टू कंट्रिबूटिंग फॉर दा इवेंट दे सेम बोट कि जब बात आए कि का इवेंट का प्लान ही कैंसल कर दिया इट मेंस कि उनको समर्ज में अगर कि सबकी सिचुएशन एक जैसी है तो अगर किसी एक ने भी पैसे दिये तो बाकिंग को भी देने पड़ेंगे इसलिए उनने कलेक्टिव ले मिलकर यह डिसाइड गया कि कोई भी पैसे नहीं नेक्स्ट है एन आम एंड अलेग इट मींस कि आपको कोई चीज बहुत कोस्टली बढ़ जैसे आपको यह डॉलर साइन दिख रहे इसमें एक सेट पर आम है और एक सेट पर लेग है तब जाके आपको यह डॉलर साइन मिला ठीक है तो आपको इसको कमाने में मतलब की बहु जो चीज कोस्टली पढ़ जाती है उसको हम क्या बोलते हैं एंड आम एंड अलेग आई वुड रेली लाइक तो हैव न्यू फार्म हाउस बट इट में कोस्ट में आम एंड अलेग कि मैं एक नया फार्म हाउस खरीदने के चाता दो हूं लेकिन शायद यह मुझे बहुत मह पढ़ जाएगा ठीक है इसलिए में प्लार नी कैंसल कर दिया कोस्ट में आम अगर अपने शरीर के पार्ट को बेच के कोई चीज पर चेस करोगे तो अब इसलिए वह पोस्ट लिए ना देन सेकिंड है एन आइरन हैंड आइरन हैंड का मतलब है स्ट्रिक्ट ली हैंड जो होते हैं वह बहुत सॉफ्ट होते हैं लेकिन आइरन हैंड मतलब किस आइरन से पना हुआ हैंड जो बहुत बारी होगा बहुत बहुत होगा हाड होगा तो इसलिए जो चीज हम स्ट्रिक् कि वह कंपनी को पहुत स्टिक्टली चलाता है उसके रूल्स पहुत स्टिक्ट है ठीक है जो नेक्स्ट है एड़ डॉप ओफ हैट एड़ डॉप ओफ हैट कि जैसी हमने हैट को नीचे गिराया आप उसको करने के लिए त्यार हूं मतलब बहुत जाला सुपर एक्साइटेड इतने एक्साइटेड कि आप वेट भी नहीं कर सकते हैं कि आपको वही सिग्नल दे या कोई आपको वार्णिंग दे लिए नहीं आपको एक्साइट हो कि जैसे हैट निचे आएगी मुझे भागना है कि वह हर मुमेंट पर एक्साइटेड होता था हर चीज को करने के लिए और उसमें एनर्जी तो थी लेकिन वह बीना आगे की सोचे काम करता है ठीक है जब आप बीना किसी कॉंसेक्वेंसी रिजर्ट्स को सोचते नहीं बस आपको काम करना है तो क्या होता है फिर आप क्या करते हो एक्ट डॉब ओफ एट जो नेक्स्ट है वह है बैकसीड ड्राइवर बैकसीड ड्राइवर का मतलब है कि जो इंसर्ट पीछे बैट की यह बसे हैं आपके बोलता है ऐसे करो वैसे कर लो सब आपको कारण ड्रैव कर रहे हो आपको पीछे से इंस्ट्रक्शन्स दे रहे हैं कि नहीं भाई ऐसे चलाओ नहीं ऐसे चलाओ ठीक है क्या होता है कि वह बैकसीड ड्राइवर्स जो उता का दिमाग खड़ाब करते हैं सभर आपके पीछे बातें कर सकते हैं वो बिसकील जो बैकषी ड्राइवर्ज Nagû यह होता है क्लिए जो आपके पीट पीछे बाते करते हैं वो सामने कि तो कुछ करेंगे निहीं बस पीछे बाठ के बोलते रहेंगे तो, I cannot stand my relatives being backseat driver to me कि जो relatives मेरे पीठ पीछे बाते करते हैं मुझे उनके साथ नहीं कोई भी relationship रखना मुझे मैं उनके साथ कोई भी कि संबंध नहीं रख जाता था cannot stand का मतलब है कि आप उनको beer नहीं कर सकते तोलरेट नहीं कर सकते हैं नेक्स्ट है barking of the wrong tree अब बिल्ली यहां बैठी है और कुतना यहां भोक रहा है तो वह गलत पेड़ के उपर भूंक रहा है ना इसका मतलब यहीं है कि आपको पता नहीं कि आपको आपका target क्या है ठीक है अब बीना को सोचे समझे काम करना start कर देते हो if you think you will solve the problems by following those steps you are barking of the wrong tree कि आपको लगता है कि आप यह steps follow करके problem को solve कर लोगे तो आप बीना सोचे समझे कुछ कर रहे हो कि आपको अपको अपने targets नहीं पता आपको उसके results नहीं पता बस आपने अपना काम करना है ठीक है तो आप क्या कर रहो barking up the wrong tree next step beat a dead horse अब जो गोड़ा मर गया उसको मार के क्या फायदा हो ठीक है similarly अगर कोई बात खतम हो गई है आप उसको वापीस से उठाते हो वापीस से उस पर चर्चार करते हो फिर वह खतम जाते है फिर उसको करते हो start तो उसको कोई फायदा ही होता क्योंकि वह अगर आप किसी बात को खतम कर देते हो उसको वापीस से बाहर निकाने का कोई फायदा नहीं है कि इस मैंस्क्रिप्प पबिश्ट पटाई तीक एंग हीज इस बीटिंग अडे उसको अपने फॉक पबिश्ट करोणिया मैंस्क्रिप्प और लेकिन वह काफी बार िजैग्ट हो चुके है फिर ट्राई करता होस्ति इसको तो इसना मतलब है इस बीटिंग उस जुड़्य निकलने वाला वह बेस्ट है देन नेक्स्ट है बेंड ओवर बैक्वर्ड अब इतना ज्यादा क्यों जुकेंगे ठीक है अब इसका मतलब है कि आप एक्स्ट्रीम लेवल की पेल लेते हो ताकि दूसरों को बैनिफिट मिल सकें उसमें आपका भी बैनिफिट हो सकते हैं लेकिन आप बैंड ओवर बैक्वर्ड का मतलब है कि एक्स्ट्रीम लेवल तक जाके किसी की हेल्प करना इसका मतलब है कि जो बैंक की लोग है वो एक्स्ट्रीम लेवल तक ट्राइ करते हैं कि वो सभी फैसिलिटीज हम लोगों को प्रोवाइट करवा सकें क्लियर देन हैं ब्लो होट एंड ब्लो कोल्ड एक कभी आप थंडे साइड पर जा रहे हो कभी गर्म साइड पर इट मेंस कि आप एक साइड पर स्टेबल नहीं हो आप कुछ डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि आपको चाहिए क्या इस मदर केप ब्लोइंग होट एंड कोल्ड आउड आइडिया ओफ गोईंग ब्लोड फॉर एजुकेशन कि उसकी मदर को पता नहीं हो डिसाइड नहीं कर पा रहे है कि वह ब्लोड एजुकेशन के लिए कैसे जाएगी या कैसे जाएगा ठीक है कि कभी वह हां बोलती है कभी ना बोलती है उनको कुछ इपीलिटी नहीं है तो ज्या कर दिए ब्लोइंग होट एंड कोल्ड नेक्स्ट है कांट कट्ब मस्टरड सीड शत्राम देखें कि कि प्लोड बहुते हैं इतने इतने आप इसको कट कर सकते हो नाइक से कर सकते हो नहीं similarly ऐसा कोई काम जो आप नहीं कर सकते या करने के काबिल नहीं हो तो आप कोई बोले कि आप ये चीज़ नहीं कर सकते it means you can't cut the mustard he tried to run the post office business under Clements Administration कि उसने किसी के अंडर वो business करने के start करी but could not cut the mustard लेकिन उसमें successful नहीं हो पाया क्योंकि उसमें ability नहीं थी business कुछ लारे की knowledge नहीं थी then जो next है cock and bull story ये बहुत easy है आज कर बच्चों को भी पता होता है कि cock and bull story का मतलब कुछ imaginary जिसका मतलब आपको कुछ fancy है लेकिन आपको लगता है कि इसका कोई proof नहीं है ठीक है तो क्या होगा she started to tell some cock and bull story to the police officers about how she found a huge bag containing five pounds of gold तो आपको पांच पांड गोल्ड मिले और आप पुलिस को स्टोरी सुना रहे हो कि ऐसे मिला और वैसे मिला लेकिन उसमें से कुछ भी आपको लगता है कि वह imaginary है तो वह क्या हो जाएगा कोउक एंड गूल स्टोरी next है come hell और high water come hell चाहे तो hell आजाए चाहे तो फान आजाए कुछ भी आजाए ठीक है कैसी भी situation हो लेकिन आपको वो चीज़ करनी है extremely adverse situations हो जाए ठीक है तो उसको हम क्या बोलते है come hell और high water I want to complete this report by today come hell और high water कि मुझे ही काम आज ही करना चाहे तो फान आए चाहे अंधी आए ओके next track cut and dried अब जब आप trailer की shop पे जाते हो तो आप कपड़ देते हो वो काटता भी है उसको सिलता भी है प्रेस भी करते हैं तो आपको एंड में जाके क्या मिलते है ready made product मिलते हैं तो वो क्या हो गया cut and dried कि जो चीज ऑल्रेड़ी थ्यार है अल्दों मोस्ट पार्टी पार्टीज एव एग्रीड ओन देल इस नोंट येट कट एंड राइट कि अभी तक ये कि अंडे पड़े होगा उसको count करें कि इसमें से दस छोटे-छोटे hatches chickens निकलेंगे या आठ निकलेंगे ठीक है तो इसका मतलब है कि पहले से यह नुमाल लगाने शुरू करने पहले से सपने देखने कि हाँ ये चीज होने वाली है ऐसा करना ज़रूरी नहीं होता हो सकते ह कि वो उल्टा ही पड़ जाए ऐसा हो ही ना शी वांटे टो बाई ड्रेस इनके समवन आस्ट हर तो डांस की वो चाती है कि वो ड्रेस ख्रीद ले कि शायर उसको वह डांस के लिए पूछ ले बट आई टोल्डर नोंट टो काउंट हर चिकंस बिफोर दे हैश्ट की अभी व सपने देख रही है वो ख्याली पका ख्याली कुलाओ पका रही है कि वो जिसका भी कुछ पका नहीं कि ऐसा कुछ होने कि नहीं होने वाले बास्केट कि आपने सारे के सारे अंडे एक ही कटोरी में रख दिया तो क्या होएगा वो बैलेंस खत्म हो जाएगा उसका ठीक है वो डिस्ट बैलेंस हो जाएगी और सारे अंडे गिरके हो सकते हैं आपको सारे अंडो का नुपसान देलना पड़े या कुछ अंडे बच जाएं इसको सोच के देखो कि आप क्या करते हो आप सारे एफर्ट्स एक ही चीज में लगा रहे हो ठीक है तो आप क्या कर रहे हो पुलिंग यूर एग्स इन वन बास्केट हो जगता है को शा एग्स इन वन बास्केट बाइइंवेस्टिंग ओलिस मनी और स्टॉक्स की वह नहीं चाहता कि अब सारे पैसे स्टॉक्स में लगा दो क्योंकि जो स्टॉक्स होते वह अंस्टेबल होते हैं उसमें नुकसान होने के चांसे भी है और प्रॉफिट ओने के भी तो नुक्सान से बचने के लिए क्योंकि वह बहुत रिस्की काम है इसलिए नुक्सान से बचने के लिए आपको सारा पैसा उसमें नहीं लगाना है ठीक है तो डोंट पूट योर एंग्स इन वन बास्केट जो नेक्स्ट है एवरी क्लाउड हैस इसलवर लाइनिंग कि जैसे ही बारिश चाती है या अंधेरा हो जाते है उसके बार सुब्वे होती है सीमिलरली अगर को सिचुएशन जितनी मर्जी डिफिकल्ट हो लेकिन उसमें कुछ ना कुछ होप जैसे होता ही है चाहिए वह आप कुछ भी कर लो ठीक है एवन दो ही हैड लोस्ता मैच ही गेंड इन एक्स्प आपको देखना है कि अगर अभी जो सिचुएशन से आपके खिलाफ है तो कभी ना कभी तो आपको पॉजिटिविटी दिखेगी नेक्स्ट है फ्लाइश इन द पैन आपने कभी पैन जैसे यह फ्लाइश होती है यह क्या गरती है एक यह दो सेकिंड के लिए फिर बंद जाती है similarly flash in pan का मतलब है कि जो चीज स्टार्टिंग में आपको लगी कि बहुत अच्छी होने वाली है लेकिन in the end वो उतने जादा expected जितनी अच्छी थी वो उतने अच्छी नहीं हो His initial good performances were a mere flash in the pan कि स्टार्टिंग की जो performances थी वो स्टार्टिंग में अच्छा होना और बाद में जाके वह बिल्कुल खराब हो जाता है या फिर बिल्कुल थंडा हो जाते है तो वह क्या होता है एक फ्लैश इन दे पैन नेक्स्ट एक गेट वान दे रॉंग साइड ऑफ दे बैड इट मेंस कि जो आपका दिन है न वह बहुत खराब निकले या फिर खराब हो ना शुरू जाता है आपकी बोस्त ने आपको डांड दिया आपकी फाइल अप्रूव नहीं होई या कुछ भी ऐसा तो आपको जब आपको किसी सो बोलते हैं कि आपका बैड था तो लोग आपको क्या कहते हैं यह यह शायद बहुत साइब अगि जो मानते हैं कि आपको बैड के पर्टिक्लर साइड की तरफी उठना चाहिए अगर आप रॉंग साइड पर उत्थे अगश पर दिन in a very bad temper today did you go get out on the wrong side of the bed किया आप गलत साइड पर उतर गे थे it means कि आपको जो देरने पर बहुत जादा ख़राब निकला है क्या it means having bad day then have graveyard shift graveyard मतलब क्या होता है कब्रिस्तान कब्रिस्तान का time shift का मतलब मैं क्या आप रात को गाम करते हो ठीक तो ही वर्क सिंदा ग्रेव याड शिट बेसिकली रात को 12 बज़े से लेकर सुब़े के 5-6 या सार बज़े तक जो शीफ्ट होती है जो लोग उसमें काम करते हैं उनको क्या बोलते हैं ग्रेव याड शीफ्ट नेक्स्ट है going to hell in a hand basket ये Christianity से एक idiom आया है कि जो साटन या फिर जो hell में जो protectors होते थे जिनको हमें hell में लेकर जाना है नर्क में लेकर जाना है तो उन लोगों के heads को काटके एक basket में रखते थे और उस basket को फिर hell में लेकर जाते थे इट मेंस कि आप जो है वह बुराई की तरफ जा रहे हो तो वह क्या होगों कि आप जो है वह बुराई या फिर नीचे की तरफ जा रहे हो तो वह क्या होगों कि going to hell in a hand basket कि आज करॉप्शन इतना बढ़ी है कि जो पुलीटिकल लीडर्शिप है वह कहां जा रही है वह डिकलाइन हो रही है वह खराब हो रही है देन है हिट ओंडर हिट दाने ओंडर हैट इट मेंस एक्यूरेट आपने बिल्कुल सही निशाना लगाया है यहां आपको बोला कि यह तो आपने यहीं पर नेल को ठोक दिया तो इट मींस आपने एक्यूरेटली काम किया कि लोग जो है वो दूसरों को ताने देंगे कि यह चीज खराब है सिस्टम नहीं अच्छा पॉलिटिकल पार्टी अच्छी नहीं है तो इसका मतलब है कि उसने फिल्कुल सटीक चीज कही है ठीक है उसने एकदम सही जगा पे निशाना लगाया है वो क्या होगा hit the nail on the head then जो next है in the heat of the moment in the heat of the moment का मतलब है कि आपने गुस्ते में एंगर में या फिर excitement में कोई काम कर दिया ठीक है जिसके results का आपको पता नहीं था या आपने सोचा नहीं जैसे इंसान है इसने आप पर पैसा देखा और यह डंडा लेकि यहां तक आ गया ठीक अब इसने यह नहीं सोचा कि यह तो खाय में भी गिर सकते है इसका नुकसान भी हो सकते है तो उसने स्था तो हैं निकुछ उसने excitement में आके जम्प कर दिया ठीक है तो जब आप excitement में कोई काम करते हैं बीना सोचे हुए तो वो क्या करते हैं आप इन दा हीट ऑफ दो मुवमेंट कि जो उसने कहा उसका मतलब वो नहीं था उसने शायद गुस्से में आपको बोल दिया ऐसा ठीक है नेक्स्ट है आइवरी टावर आइवरी टावर आप कोई चीज जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे यह आप लगता है कि यह रियल होगी अब हाथी दान से कभी कोई टावर खड़ा कर सकते हो नहीं तो वो एक इमेजिनरी चीज है ठीक है जिसकर रियालेटी में पॉसिबल होना थोड़ा सहमुष्ट किला है दा बुक वस रिटन बाई सम्कॉलेज प्रोफेसर हूँ स्पेंट हर इंटाइर प्रोफेस्टनल लाइफ इन आइवरी टावर कि जो बुक थी वो एक ऐसी प्रोफेसर ने लिखी जिसकर पूरी लाइफ एक इमेजिनेशन वाली जिंदगी गुजा रही है उसको रियालिटी से कोई लेना देना रहनी है तो उप्रोफेसर बुक है जो उसकी बुक होगी वह भी एक इमेजिनेशन बेस्ट बुक होगी कि बहुत सारी इस तरह से रोप्स बिख्री पड़ी है तो आपको कैसे बता चल लेकर कि कौन सी रस्ति सही है तो जब आपको एक्स्पीरेंस हो जाता है किसी चीज का तो आपको क्या है कि आपको सब कुछ पता होते हैं आपको यू नो एवरिधिंग आपको आपको काम हो जाए तो वही चीज है रोप आपको पते हैं कि कौन सी रास्ति को टच करना है या कौन सी रास्ति से आपने काम करवाना है कि देन है लास्ट स्ट्रोव एक ऐसी चीज जो शुरू में किये गए सारे काम को तबाह करते हैं डेस्ट्रोई करते हैं सपोज यहां पर एक कैमल है कैमल के उपर आपने बहुत सारा असमान रखा हुआ है बहुत जादा है वह वह वेट जो उसकी पीठ पे है लेकिन इंद तो सिमिलरली सपोज आपने पूरा फंक्शन एक अच्छे से और्गनाईज कर दिया ठीक लेकिन एंड में जाकर आपने छोटी सी गलती कर दी तो वह क्या कर रहेगा आपके पूरे फंक्शन को डेस्ट्रोई कर देगा आपको समझ में आई तो इट इस दा लास्ट स्ट्रो बैक की एंड में अगर छोटी से भी गलती करते हो तो वह आपको नुक्सान डायक प्रूव हो सकती है आपको लोस में लेकि जा सकती है देन कीप एंड आय ओन कीप नाय ओन का मतलब है कि आप किसी भी नज़र लगते हो सब्सक्राइब आपको बच्चे छोटे हैं तब उनको बाहर बेशते हो लेकिन आप क्या घरते हो यू कीप वाच आप उनके उपर निग्रानी निग्रानी से रखते हो ताक कि आपकी बच्चों को चोट ना लग जाए वो गलत काम ना करें सिमिलरली कीप एन आई ओन दे स्टूडेंट्स की बच्चों भी नज़र रखो फिर डॉंट वांट डैम तो चीट ड्यूरिंग दा एक्जाम हम नहीं चाहते कि वह एक्जाम में चीटिंग करें इसका मतलब है कि बच्चों के पर आपके नज़र रखनी है थाकि वह अपने एक्जाम को और निसली दे दें नेक्स्ट है आइडल हैं जादर डैविल्स टूल कि खाली हाथ होते हैं वह शेतान के लिए उसके टूल्स बन जाते हैं जैसे हिंदी में एक एडियम में की खाली दिमाग शेतान का घर वैसे अगर आपके हैं वह खाली रहेंगे तो आपके आपको अब करने में लाति रहेंगा या पर आपसे गलत काम हो जाते हैं कभी-कभी ठीक है आपको क्या करना उनको मेज़ी रखना है the kids should be kept busy while you are away idle hands are the devil's tool कि जो बच्चे हैं आपको उनको busy रखना चाहिए नहीं तो जो idle hands होते हैं वो devil's tool मतलब कि वो शिरारते करेंगे next है hole and corner policy मतलब कि आपने छुपके से secretly कोई policy बना दी यह चुपके से कोई काम किया तो वो क्या होएगा hole and corner policy I don't want any more hole in the corner deals कि आपने कोई भी deal चुपके नहीं करनी चुपाके नहीं करनी from now all our business will be done in the open कि आज के बाद हमारा जो भी काम होगा वो खुले में होगा क्योंकि जब भी आप कोई चीज छुपाके करते हैं तो वो गलत हो जाती है नेक्स्ट है heads over heels आप कोई शक्कल देख की बदाश हो रहा है कि जो यह इसके आस पर उतने सारे दिल ने यह प्यार में बागल हो चुका है ठीक है तो इसका मतलब कम्प्लेटली मैड इन लव ठीक है तो टॉम एन मैरी आर हेड्ज ओवर हेल इन लव विद इच आदर कि वो कम्प्लेटली एक दूसरे से प्यार करते हैं बहुत सच्चा वाला एंड और गोएंग तो गेट मैरिट नेक्स्ट मन्थ और उनकी अग्लेस महीने शादी होने वा अगमिश मेंस जो चीज बाँत भारिस अगर आपको गुबारा देखे उपर से आता हुआ तोक्या करोगे अगर तो गुबारा हल्क वर्लंप उसको करने की कोशिश करोगए लेकिन अगर वह लेड का बना हो है किसी मैटल का किसी भाडी चीज पंध्याबना हुए तो आप good response by audience the issue that the politician raised in his speech कि जो बत उसने अपने speech में उठाई थी bent down like a lead balloon with the public कि वो उसको public से अच्छा response नहीं मिला नेक्स्ट है day in and day out day in and day out का मतलब है सारा ही दिन तो ही वर्क्स हाड डे इन डे आउट कि वो दिन रात मेंदर करता रहता है नेक्स्ट है playing devil's advocate अब आप किसी बूरे इंसान को या devil को कब advocate करोगे जब आपको यह आप तब करते हो जब आपको सिर्फ अपने आपको दूसरों से अलग दिखाने इट मेंस कि दस लोग जो है वो positive side को support करें लेकिन एक side पर एक बंदा नेगेटिव है तो आप negative side को advocate करना start कर देते हो तो इसका मतलब है कि आप जो है वो बिलकुल जो पब्लिक है उसके opposite चलेगे बिना किसी बात को सोचे कि दूसरा जो इंसान है जो यह वह इंसान है उसके ideas क्या है वो किस चीज को oppose कर रहा है वो क्या चीज सोचता है ठीक है suppose कि दस लोग है वो बगवान को मानते है ठीक है और एक इंसान है जो बगवान को नहीं मानता और आप उस एक इंसान के पक्ष में बात करते हो बिना यह जाने कि वो बगवान को मानता है क्यों नहीं मानता है उसके reasons क्या है बस अपने मज़े के लिए आपको यह करने I don't really believe all that कि मैं कोई समय विश्वास नहीं है I was just playing devil's advocate कि मैं तो बस ऐसे ही कर रहा था यह कि मुझे तो पता ही नहीं कि उसका क्या motive है क्या facts है क्या ideas है मुझे तो बस ऐसे ही करना था Next is call a spade a spade कि जो चीज जैसे हैं उसको वैसे ही बताना कोई changes नहीं कुछ नहीं आपको लगता है कि कोई इनसान बुर अच्छ है तो उसको बोल दो जो जिसके बार में खराब रग रही है उसको बता दीजे ठीक है तो जैसा जो जैसा है उसको वैसा ही बताना means. Call a spade a spade That dress made her look fat कि वो जो कप्रे थे उसमें वो मोटी लग रही थी Let's call a spade a spade कि उसको फटा-फट से जाके जो है बता देते हैं Before she goes out Wearing it कि वो पहन के उसे बाहर जाए And embarrasses herself और उसको खुद को ही इंसर्फिल हो ठीक है? जो चीज जैसी है उसको वैसे बताना और आज का जो लास्ट है वो है Once in a blue moon आपको पताएगी जो blue moon है वो बहुत रियरली दिखाए देते हैं बहुत कम तो जो चीज बहुत कम होती है उसको हम क्या बोलेंगे Once in a blue moon I don't know him Why she bought that music system She uses it once in a blue moon कि मुझे नहीं पता कि वो इतना बड़ा system क्यों खरीद के लाई वो उसको बहुत रियरली यूज करती है ठीक है? कभी कभी और बहुत क्यों उसकी है